दोस्तों, स्वागत है आप सबका आज की एक नई शानदार फ्रेश वीडियो के साथ। इस वीडियो पर हम आयसर की तरफ से रिसेंटली लॉन्च 2023 लेटेस्ट ट्रैक्टर का फुल डिटेल रिव्यू करने वाले हैं। और दोस्तों, आयसर ने इस ट्रैक्टर की इंजन को पूरी तरह बदल दिए है, जिसमें आपको सिम्सन का इंजन देखने को मिलता था, लेकिन कंपनी ने इसमें नया यानी ट्रक का इंजन डाल दिया है। दोस्तों, ट्रक का इंजन होने से इस ट्रैक्टर की डीजल खपत बहुत ही कम होने वाली है और यह ट्रैक्टर पहले से और भी ज़्यादा ताकतवर होने वाला है। दोस्तों, जैसे कि मैंने इसके पहले स्वराज का वीडियो डाला था, जिसमें कंपनी ने महिंद्रा का इंजन दे दिया है। स्वराज आठ सौ एक्स एम में चार सिलेंडर का महिंद्रा का इंजन दिया है, जिसके चलते स्वराज की डीजल खपत बहुत ही कम होने वाली है उस मॉडल की। और ताकत के हिसाब से देखा जाए तो चार सिलेंडर इंजन मिल गया था उसमें, तो ताकत भी काफ़ी ज़्यादा बेहतर मिल गई है। दोस्तों, ऐसा हाल आयसर ने इस ट्रैक्टर पर किया है। 2023 में इस ट्रैक्टर की इंजन को पूरी तरह से बदल दिया है और इसमें आपको नया इंजन मिलने वाला है। तो दोस्तों, वीडियो को एंड तक देखना। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब जरूर करना आगे ऐसे वीडियो देखने के लिए। तो सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं इसके इंजन की। तो कंपनी ने इस ट्रैक्टर को 45 एचपी कैटेगरी के अंदर लॉन्च किया है, जो कि 2023 का सबसे स्पेशल आयसर का ट्रैक्टर होने वाला है। दोस्तों, कंपनी ने इसमें दिया है उनतीस सौ पैंतालीस सीसी का क्यूबिक कैपेसिटी, जो कि यह ट्रैक्टर इंजन के 2150 रेटेड आरपीएम के साथ में 45 एचपी की ताकत जनरेट करने वाला है। यही नहीं दोस्तों, इसमें जो आपको टॉर्क दिया गया है 160 एनएम का हाई टॉर्क मिल जाता है, जो कि देखा जाए तो क्यूबिक कैपेसिटी के हिसाब से इसका जो टॉर्क दिया गया है काफ़ी बेहतर मिल जाता है, जिसके चलते इसकी डीजल खपत बहुत ही कम होने वाली है और ताकत के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा जोर लगाने वाला है। साइलेंसर का लुक आप देख सकते हैं, कंपनी ने पूरी तरह से बदल दिया है और इसमें आपको मोटा हैवी ड्यूटी साइलेंसर लगाकर दे दिया है। सामने आप देख सकते हैं एयर फिल्टर जो कि दिया गया है, थ्री स्टेज ऑयल वाइट टाइप का एयर फिल्टर देखने को मिल जाता है। अब दोस्तों मेन बात आती है इसके कुछ और भी एक्स्ट्रा एडवांस फीचर्स की, तो यह ट्रैक्टर आपको एयर कूल्ड इंजन पर मिलने वाला है। तो सबसे पहले दोस्तों अब आपके मन में विचार आ रहा होगा कि कंपनी ने इसमें इंजन कौन सा दिया है, तो मैं आपको बताना चाहूँगा, पहले इस ट्रैक्टर पर आपको सिम्पसन का वाटर कूल्ड दमदार इंजन देखने को मिलता था, लेकिन कंपनी ने इस ट्रैक्टर की डिमांड को ध्यान में रखते हुए जैसे जैसे इस ट्रैक्टर की डिमांड बढ़ी तो कंपनी ने इस ट्रैक्टर के इंजन पर काफ़ी ज़्यादा सुधार किया है, जिससे कि इस ट्रैक्टर को टेक्नोलॉजी के मामले में या फिर देखा जाए तो फीचर्स के मामले में कंपनी ने इम्प्रूव किया है। और दोस्तों इसमें आपको मिल जाता है रिकार्डो का इंजन, जो कि एयर कूल्ड इंजन दिया गया है। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं, इसमें आपको तीन सिलेंडर का वाटर कूल्ड दमदार इंजन नहीं मिलता है, तीन सिलेंडर का एयर कूल्ड दमदार इंजन दिया गया है, जिसमें आपको माइकोबॉस का इनलाइन पंप देखने को मिल जाता है और इसमें आपको मिल जाते हैं डबल डबल डीजल फिल्टर। और दोस्तों रिकार्डो का इंजन ट्रक वगैरह में दिया जाता है, जो कि ट्रक काफ़ी ज़्यादा हैवी ड्यूटी काम के लिए बनाए जाते हैं। वैसे हाल इस ट्रैक्टर का होने वाला है, आप इस ट्रैक्टर से कोई भी हैवी ड्यूटी काम बड़े आसानी से कर सकते हैं। तो देख सकते हैं फ्यूल के लिए इसमें आपको माइकोबॉस का पंप दिया गया है, जो कि इनलाइन पंप होने से इस ट्रैक्टर की डीजल खपत बहुत ही कम होने वाली है। और देखा जाए तो मेंटेनेंस के हिसाब से इस ट्रैक्टर का पंप लॉन्ग लाइफ सर्विस देने वाला है। यही नहीं दोस्तों, इसमें आपको डबल डबल टेंडम पंप भी देखने को मिल जाते हैं, जो कि एक हाइड्रोलिक के लिए दिया गया है और एक स्टीयरिंग के लिए दिया गया है। दोस्तों, इस वीडियो पर इसकी मैं पूरी टेक्निकल डिटेल आपको बताने वाला हूँ। वहीं अगर दोस्तों बात करें इसके कुछ और भी एक्स्ट्रा फीचर्स की, तो इसमें आपको 45 एचपी के हिसाब से 1800 किलोग्राम की लिफ्टिंग कैपेसिटी मिल जाती है। वहीं दोस्तों, इसमें आपको 38.3 एचपी की पीटीओ पावर भी देखने को मिल जाती है। दोस्तों, वीडियो पर हम आपको बताएंगे कि इसमें किस टाइप की पीटीओ दी गई है, जो कि आने वाले समय पर आप कोई भी एक्स्ट्रा इंप्लीमेंट लगा सकते हैं। तो ट्रैक्टर का इंजन आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का डिज़ाइन किया गया है, जो कि पहले के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा हैवी ड्यूटी बना दिया गया है। यही नहीं दोस्तों, इसमें आपको डबल एक्टिंग वाली हाइड्रोलिक पावर स्टीयरिंग भी देखने को मिल जाती है, जो कि इस ट्रैक्टर की स्टीयरिंग को और भी ज़्यादा खास बना देता है। दोस्तों, इंजन के साथ साथ टायरों का भी बहुत रोल रहता है। तो इसमें आप देख सकते हैं एम आर एफ के साथ में छः जीरो जीरो सोलह का फ्रंट टायर साइज देखने को मिल जाता है, जो कि कैटेगरी के हिसाब से काफ़ी बेहतर टायर साइज दिया गया है। वहीं अगर बात करें इसके फ्रंट एक्सल की, तो फ्रंट एक्सल तो आपको स्ट्रेट टाइप का फ्रंट एक्सल दिया गया है, इसको आप एडजस्ट नहीं कर सकते हैं। लेकिन अगर बात करें इसकी सर्विस की, तो इसमें आपको काफ़ी ज़्यादा हैवी ड्यूटी मिल जाता है। दोस्तों, इसमें आपको काफ़ी ज़्यादा हैवी ड्यूटी वाला बैटनेस बम्पर देखने को मिल जाता है, जो कि इस ट्रैक्टर को आप ट्रॉली वगैरह में बड़े आराम से यूज़ कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं एक्स्ट्रा अगर आपको बेट लगाना है तो नीचे आपको फंक्शन मिल जाते हैं, यानी कि एक्स्ट्रा होल वगैरह मिल जाते हैं, जिससे कि आप इस ट्रैक्टर पर एक्स्ट्रा वेट लगा सकते हैं। या आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का सिस्टम दिया गया है। दोस्तों, अगर आप ट्रैक्टर से रेता या फिर ट्रॉली वगैरह काम करते हैं, जो कि भारी ट्रॉली रहती है, तो इसमें आप रेता की बोरी वगैरह आगे रख सकते हैं, जिससे कि ट्रैक्टर सामने से उठता नहीं है। कंपनी ने पूरा ख्याल रखा है और इसमें आपको काफ़ी बेहतर बेहतर फीचर्स मिलने वाले हैं। अगर बात करें इस तरफ की, तो इस तरफ का लुक भी आप देख सकते हैं, कंपनी ने काफ़ी बेहतर और ज़ोरदार लुक दिया है। यह ट्रैक्टर एयर कूल्ड इंजन पर मिलने वाला है, जिसके चलते सामने और साइड में आपको काफ़ी बेहतर जाली भी मिल जाती है। दोस्तों, इस तरफ का इंजन डिजाइन आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का मिल जाता है, जो कि यह ट्रैक्टर पर आपको एयर कूल्ड इंजन दिया गया है, जिसके चलते तीन सिलेंडर में तीनों पंखे अलग अलग मिल जाते हैं, जो कि इंजन को ठंडा कर सके और इंजन से आप थोड़ा और लंबे समय तक बड़े आसानी से काम कर सकें। दोस्तों, एयर कूल्ड इंजन काफ़ी ज़्यादा मेंटेनेंस फ्री रहते हैं, लेकिन दोस्तों वाटर कूल्ड इंजन के हिसाब से एयर कूल्ड इंजन की थोड़ी सी आवाज़ ज़्यादा रहती है, क्योंकि पंखे वगैरह लगे रहते हैं तो पंखे की आवाज़ थोड़ी सी बढ़ जाती है। तो दोस्तों, देखा जाए तो मेंटेनेंस के हिसाब से एयर कूल्ड इंजन काफ़ी बेहतर रहता है, क्योंकि उसमें पानी आने का झंझट ही ख़त्म हो जाता है। नीचे आप देख सकते हैं सेल्फ वगैरह की मोटर मिल जाती है। वहीं इसमें आपको पचहत्तर एच की बारह वोल्ट बैटरी देखने को मिल जाती है। दोस्तों, यह ट्रैक्टर आपको पूरी तरह से टॉप मॉडल पर दिया गया है, जिसके चलते आपको पावर ब्रेक यानी कि ऑयल वाले ब्रेक भी देखने को मिल जाते हैं। साइड में आप देख सकते हैं लुक कुछ इस तरह का दिया गया है, जो कि आईसर चार सौ पचासी और फाइव स्टार की ब्रांडिंग आपको स्टिकर में नहीं थ्री डी में मिल जाती है। सामने से लुक आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का मिल जाता है, जो कि दो हेलोजन टाइप की हेडलाइट और बीच में आपको आइसर का थ्री में लोगो देखने को मिल जाता है। इस तरफ़ की अगर बात करें तो इस तरफ़ का लुक भी आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का मिल जाता है, जो कि आइसर चार सौ पचासी की ब्रांडिंग आपको स्टिकर में नहीं थ्री में यूज़ की गई है, जो कि काफ़ी बेहतर इसमें 2023 में इम्प्रूव किया गया है। तो आप देख सकते हैं ट्रैक्टर पर चढ़ने के लिए सिंगल पैदान दिया गया है, जो कि आइसर के हर मॉडलों पर यही पैदान डिजाइन किया जाता है। चलते हैं ट्रैक्टर के ऊपर और दिखाते हैं ऊपर का व्यू। बात करेंगे ट्रांसमिशन की, सीट की, तो इसमें आपको पूरे फंक्शन यानी कि फीचर्स मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो आप देख सकते हैं ट्रैक्टर के ऊपर चढ़ने के बाद कुछ इस तरह का व्यू मिल जाता है, जो कि अगर बात करें इसके कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की तो सीट तो इसमें आपको डिलक्स टाइप की एडजस्टेबल मिल जाती है। वहीं अगर बात करें इसके ट्रांसमिशन की तो इसमें आपको आठ प्लस दो का फुल्ली पार्टियल कांस्टेंट में साइड शिफ्ट गियर बॉक्स देखने को मिल जाता है, जो कि आठ प्रकार की आगे वाली स्पीड वहीं दो प्रकार के पीछे वाली स्पीड के साथ में बनाया गया है। देख सकते हैं सीट के सामने काफ़ी बेहतर स्पेस मिल जाता है। और अगर बात करें इसके पीटीओ के लीवर की तो देख सकते हैं इस तरह डिजाइन किए गए हैं और मोबाइल चार्जिंग के लिए बॉक्स आपको अलग से मिल जाता है, जो कि इसमें आप खाली यूएसबी केबल लगाकर अपना मोबाइल चार्ज कर सकते हैं। देख सकते हैं इस तरफ आपको ब्रेक की हाउसिंग अलग से मिल जाती है, जो कि अन्य ट्रैक्टर पर आपको एक्सल पर ही ब्रेक की हाउसिंग दी जाती है, लेकिन इसमें आपको अलग से मिल जाती है। इस तरफ आपको हाइड्रोलिक कंट्रोल के लिए दो लीवर दिए गए हैं, पोजीशन कंट्रोल लीवर और ड्राफ्ट कंट्रोल लीवर, जिससे कि हाइड्रोलिक को आप बेहतर तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर बात करें इसकी स्टीयरिंग की तो स्टीयरिंग का लुक आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का मिल जाता है। डैशबोर्ड भी आपको कुछ इस तरह का दिया गया है। वहीं अगर बात करें ऊपर की व्यू की तो ऊपर का व्यू आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का मिल जाता है, जो कि इसमें आपको जो फ्यूल टैंक दिया गया है 48 लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है, जो कि काफ़ी बेहतर और बड़ा फ्यूल टैंक दिया गया है। अब चलते हैं ट्रैक्टर के पीछे और दिखाते हैं पीछे का व्यू। तो अगर बात करें पीछे की तो पीछे का प्रोफाइल देख सकते हैं कुछ इस तरह का मिल जाता है। थ्री पॉइंट लिंकेज के साथ में ऑटोमेटिक सेंसिंग मिल जाती है, सिंगल डिस्ट्रीब्यूटर वाल्व दिया गया है, कंपनी फिटेड। वहीं अगर बात करें इसकी हिच की तो हिच आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा हैवी ड्यूटी मिल जाती है, जो कि इसमें आपको 540 स्टैंडर्ड आरपीएम के साथ में लाइव पीटीओ मिल जाती है। ऑप्शनल में आप रिवर्स पीटीओ भी ले सकते हैं। पीटीओ इसमें आपको अड़तीस दशमलव तीन एचपी की पीटीओ पावर मिल जाती है। वहीं अगर बात करें इसके लोअर लिंक की तो लोअर लिंक आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा हैवी ड्यूटी मिल जाते हैं, जो कि 1800 किलोग्राम की लिफ्टिंग कैपेसिटी के साथ में लोअर लिंक को आप एडजस्ट करने के लिए जैक सिस्टम मिल जाता है। दोस्तों अगर बात करें इसके रियल एक्सल की तो इसमें आपको डबल इनबोर्ड रिजेक्शन टाइप का रियल एक्सल देखने को मिल जाता है। तो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। आगे ऐसे ही वीडियो देख।